तो हलो गाई वेलकम बैक तो माई यूडियोब चैनल फ्रीकी टेकेंग गेमिंग के अंदर आज मैं आपके लेके आया हूँ मैं वन प्लस इलेविन लेके आया था आप लोगों ने मेरा कोमेंट सेक्षिन भर दिया कि हमें वन प्लस इलेवन आर चाहिए तो गाईज मैं उसकी भी एक फुल रिव्यू लेके आया हूँ हर किसी ने इसके अंबॉक्सिंग बनाया लेकिन किसी ने पर पता किसका डंग से फुल रिव्यू नहीं बनाया तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको देखाऊंगा कि मेरा दो से धाई महीने के बाद experience कैसा रहता है और आखिर तो हम आचुके मेरी अंबॉक्सिंग डेबल पर और मैं क्या फेक अंबॉक्सिंग करूं लेकिन आपको अपना फील जरूर दूँगा कि कैसी अंबॉक्सिंग क्या आती है मैं इस फोन को बता चुको बहुत टाइम से यूस कर रहा हूं यह पड़ा मेरा फोन और इसका यह कि बात कर लेता हूं कवर वही आपको एक नॉर्मल सा देखने के लिए मिलता हूं यहां पर एक स्टिकर देखने के लिए मिलेगा मैंने मतला अब जब लोग को अन्बॉक्सिंग की फील दे सको और यह हमारा फोन इसके ऊपर बाद में आते हैं पहले फटा फट से बॉक्स क किह अंदर हमें हमारा रेट केबल का कार देखने के लिए मिलेगा एक यहां पर यह कुछ बट ख स्किंश रहे हैं और कुछ सेफटी गाइड है एक आदी यूजर मैनुवल भी है और एक हमारी नेवल सेटल की यहां पर एक और काट देखने के लिए मिल जाता है यहां पर आया था हमारा फोन जो कि मैं निकाल चुका हूँ और यहां पर हमारा वही 100 वाट का चार्जर जो 1 प्लस 11 के अंदर था मेरे को समझ नहीं आ रहा वन प्लस 11 लेकि मैंने गलती तो नहीं कर दे वो इस वीडियो के एंड तक आपको पता जरूर चलेगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्स्राइब जरूर करते रहिए एक आपको मिल जाएगे आपकी यही केबल और हमारी वही टेपिकल स्टाइल रेड कलोगी केबल अच्छी खासी मोटी हट्टी कट्टी जिसकी कॉलिटी सेम वन प्लस 11 वाली है आई मीन बहुत अच्छी है सेम चार्जर पूरा एस रटिस देखने के लिए मिल जाता है तो जो इंसान ज्यादा पैसे खर्च करेगा तो कुछ तो एक्स्ट्रा मिलना जीए और एक्स्ट्रा के नाम पर सिरफ यहां पर क्यामरा मॉड्यूल देख रहो है यहां पर हैसल ब्लैड के ब्रैंडिंग अब है अधर वाइस पूरा फोन से हैं पूरा बैक में आपको गोरिला कौन सा है और तो बिल्कुल ही सेम लगता है बिल्कुल ही सेम और अगर फ्रेंट से बात करो तो फ्रेंट के अंदर यह फरक है कि सेंटर पंच होल देखने के लिए मिल जाता है लिकिन भाई आपको डिस्प्ले सेक्शन में दिखाऊंगा यह डिस्पले अच्छी है या बु इस सेम ट्रें एक माइक होल जो हमारा प्राइमरी वाला है एक यूस्पी टूपैंट होगा पोर्ट और एक प्राइमरी स्पीकर राइट हैंड साइट पर यहां पर बटन देखने के लिए मिल जाता है और ऊपर हमारा अलर्ट स्लाइडर भी है भाई समझ नहीं आ रहा कि इ इतने फीचर और बन प्लस 11 से जादा कि कैसे पॉसिबल है तो 11 वालों डूप के मर जाओ मैं भी उन में और फ्रंट के हंदर हमें यहां पर ड्राइगन टेल का ग्लास प्रोडक्शन देख लेके लिए मिलती है जैसे बैक में गोरिला ग्लास फाइव है ना फ्रंट में ड्र महिने का शेयर करने वाला हूं कि मुझे क्या क्या चीजे फेज होई और कितना मुझे 11 से फरक दिखा क्या आपको 17,000 रुपे करने चाहिए एक्स्ट्रा 11 के लिए उसके कैमरा के लिए आपको वीडियो के एंड तक जरूर पता चल जाएगा इसकी डिस्पले की तरफ और य की है मतलब इसकी रेजलुशन बहुत अच्छी है और इस प्राइज रेंज की एसाफ से बहुत ही जादा अच्छी है मतलब अच्छी खासी दिस्पले देखने के लिए मिल जाती है मतलब वन प्लस 11 के अंदर हमें 1300 निट्स मिलता था इसमें एक साइड अप्ग्रेड है कमाल है और यह कर्वड है गाइस कर्वड यह देखो मतलब जो आपकी व्यूइंग एक्सपीरियन्स होगा वह बहुत ही गजब होगा इस प्राइस रेंज के अंदर आपको एक कर्वड पैनल देखने के लिए मिलता है और नेट्प्लिक्स पर आप HDR content को भी consume कर सकते हो और इसके अंदर टी यूवी एस यूडी 48 मन तक के फ्लुएंसी रेटिंग भी देखने के लिए मिलती है डिस्प्ले के अंदर मतलब कंपनी कहते है कि 48 मंट तक इसके डिस्प्ले जैसी है वैसी रहेगी यानि बिल्कुल फ्लूइड भाई डिस्प्ले के चली रही है तो इसके मुल्टी मेडिया के लिए आपको इसके अंदर जो स्पीकर से वनमें डॉल भी आट्मॉस का सपोर्ट दिखने के लिए मिलता है और इसके स्पीकर की क्वालिटी बहुत अच्छी है यह रहा एक लाइफ एग्जाम्पल और और अगर में इसके स्पीकर को कंपेर करो उसके वाले थोड़े ज्याधा तो अगर आप चांजाए तो थोड़ा सा स्पीकर जोएशका लो फिल होता है बट अच्छी क्रासी कॉलिटी ऐसा नियें कि बेकार है अच्छा स्पीकर में थोड़ाशा लोग है और जबिगार के अदर बहुत अच्छी चीज जिन लोगों के पास अगर वन प्लस के बड्ड जो नहीं वाले आए हैं बड्स चू बड्स प्रो टू अगर वो लेने के पैसे हैं या फिर है तो आप इसके अदर स्पेशल आडियो नाम के फीचर का भी मजा ले सकते हो मुझे लगा खाली वन प्रिमियम वाले फील होते हैं लेकिन हां यह भी अच्छे हैं बुरे नहीं है उसके मुकाबले थोड़ा सा कम है सिरफ तो गाइस अब करते हैं इस फोन की जान की बाद इसकी जान इसका दिमाग यानि ऑक्सीजिन ओएस आपको एंड्रोइड 13 आउट ऑफ दबॉक्स देख मैं जो वीडियो शूट कर रहा हूँ आज है 18th of June और 18th June के हिसाब से इसके अंदर बिलकुल लेटेश भी नहीं कहुँआ लेकिन हाँ अपडेट्स ऑन टाइम है फिफ्त में यहां पर आप पढ़ सकते हो तो अभी तक दो महीने के अंदर वनप्लस ने जो अपडेट्स इसके अंदर आ चुका है तो यह ओन टाइम चल रहा है विलकुल तो गाइस बात करते हैं बैटरी बैकप की इसका बैटरी बैकप वन प्लस 11 से अच्छा है क्यों मैं आपको रीजन देता हूँ इसके अंदर भी 5000 मिलयामपेर की बैटरी है उसके अंदर भी इतनी थी लेकिन इसका बैटरी बैकप ज्यादा अच्छा आ रहा है पता नहीं कैसे आप यह देखो मेरे यूसेज के साफ से अभी एक दिन 22 घंटे यानि वन डे 22 आर्स दिखा रहा है 99% बैटरी है कि इतना और चलेगा भाई आप इससे अंदाजा लगा सकते हो इतना तो खेर नहीं चलेग पर मेरा अच्छा खासा मुझे बैटरी बैकप दे रहा है और इसके साथ 100 वाट का चार्जर आता है और इसके खुद के चार्जर से क्योंकि मैंने वन प्लस 11 के चार्जर चार्ज करा था दोनों में सेम है खुद के चार्जर से आप यह मान के चलो कि एराउंड 35 तो 40 बैटरी हेल्थ का आपके फोन के अंदर यहां पर यह बैटरी हेल्थ शो करा करेगा और सेपरेट वीडियो लेकर आओ अब उसकी बात नहीं करते तो आपको आपल वाली यहां पर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है अब से आपको वन प्लस भी बैटरी हेल्थ बैटरी की प्रवाइड करेगा इसकी वन ओफ दे मेजर आस्पेक्ट की जो कि इसका कैमरा क्या इसका कैमरा वन प्लस 11 जैसा है या नहीं है इसकी अभी आपको पूरी जानकारियों देता हूं सबसे खमाल की बात है कि जो इसका मेन प्राइमरी लेंड्स है ना वह 50 मेगा पिक्सल का वही वाला है जो वन प्लस 11 के अंदर है तो भाई आफ सोचोगे कि आखिर वन प्लस 11 जैसे फरक ही गया 17,000 पर हम क्यों पे कर रहे है फ्रेंट कैमरा की बात कर ले तो फ्रेंट कैमरा इसका वही 16 मेगा पिक्सल वाला शूटर है जो इनका बहुत पुराना चलता रहा उसकी आप कुछ देख भी पा रहे होगे और अगर इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करूं तो वीडियो रिकॉर्डिंग आपको वही 1080p 60fps तक देखने के लिए मिल जाती है उससे उपड नहीं है और फ्रेंट कैमरा की कुछ सांपर में आपको आगे दिखाऊंगा और अब आपसे क्यामरा की बात करूं तो इसके अंदर अगरा प्राइमरी लेंज को ही यूज करते हो अल्ट्रावाइड और मैक्रो को नहीं करते जादा वैसे मैक्रो कौन ही करता है तो आपको सेम वान प्लस इलेविन वाली कोवालिटी देखने के लिए मिलेगी सिरफ थोड़ा कल प्राइली फोटो लेंज वाला कैमरा भी है जो कि इसमें नहीं है लेकिन भाई 17,000 रुपे फिर वही बात है अगर आपको प्राइमरी लेंज ही आप यूज करते हो तो डेफिनिटली गो फॉर देस और गाइस अगर इसके कैमरा यूई की बात करो तो उसके कैमरा यूई ब बिलती है और कलर्स अच्छे खासे प्रोड्यूस करता है कोई ऐसे नहीं कैमरा बेकार यूई कैमरा बहुत अच्छा है और यह देखो आप कुछ कैमरा के सैंपल्स झाल झाल प्राइस झाल झाल तो गाईज अब जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वो रही है 4K 60fps पर और मैं इसा अलका अलका जूम गरता हूँ आपको दिखाने के लिए 2x तक लेके जाऊंगा ये इसका प्राइमरी लेंज है और कुछ ऐसी से वीडियो क्वालेटे हमें देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर बारिश हो रही है आप देख सकते होगे हलका हलका इसके अंदर विजिबल हो रहा है कामरा ओवरॉल डीसेंट लग रहा है मुझे अभी तक गाइस अब जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है वह हो रही है इसके अल्ट्रा वाइड लेंज से 1080p 30fps पर इससे ओपर जाने का कोई ऑप्शन नहीं है और कोई जूम करने के लिए नहीं मिलता और मुझे ये बहुत बेकार सा लग रहा है अपने अभी तक तो स्क्रीन में देखकर तो गाइस अब जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है वह हो रही है इसके फ्रंट कैमरा से और फ्रंट कैमरा भी या डंग से इसका वर्ग नहीं कर रहा 1080p 30fps की फूटेज है बस इतना ही ओप्शन है और आप देख रहे हो पीछे इसमें बिल्कुल वाइड वाइड कर दिया एक्स्पोजर बैलन्स नहीं कर बारा पीछे स्काय है वो तो देखे नहीं रहा और मेरे पीछे जो मेरी च्छत है मुझे वो भी नहीं दिख रहे है झाल झाल तो गाइस अब जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वो रियस के फ्रेंट कामरा से 1080p 30fps पर इंडोर में यानि मेरे सेट अप पर तो ओवरॉल ये बैलेंस ठीक ठीक सा कर रहा है लाइट को पीछे समझ नहीं आ रहा देखो मेरे टीवी में कि आखिर क्या चल रहा है और बस ठीक ठाक सी को लिटी है फ्रेंट कामरा की तो गाइस अब जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है वो रही है इसके बैक कामरा से और 4K 60fps पर मैंने 10bit कलर ऑप्शन गौन नहीं करा क्योंकि यह जेल नहीं पा रहा अब जो वीडियो रेकॉर्डिंग हो रही है इसका अल्ट्रा वाइड वाला लेंज और कुछ एसी सी अप क्वालिटी देखने के लिए मिल जाती है मेरे ख्याल से कनेक्टिविटी के तो आपको इसके अंदर वाइफा वर्जिन 6 ब्लूडूथ वर्जिन 5.3 बिल्कुल लेटेस्ट आपको इसके अंदर भी एंफसी का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है बिल्कुल वन प्लस 11 के जैसे आपको इसके डूएल 5G का सपोर्ट मिलते हैं 4g वोल्ट होगा ही तो और सारी कनेक्टिविट के फीचर दखने के लिए मिलते है उसमें आपको 11 5G के बैंड्ट नाहीं इसके अंदर लाइफ पाइब कर दिखा हूंगा थ seamlessly तो गाइज हम मैं बात करता हूं इसके सेकेंड सबसे मेन आसपेक्ट की जो की है इसका प्रोसेसर आपको इसके अंदर स्नाप ड्रेगन 8 प्लस जेन 1 देखने के लिए मिलता है जो की एक फ्लैक्शिप प्रोसेसर है आपको एक फ्लैक्शिप प्रोसेसर देखने के लिए मिल रहा है और उसकी पावर को पूरा निचोड़ने के लिए हमने कुछ बेंक्चमार्क्स और कुछ गेमिंग के लिए कॉंटेंट हिखटा कर रहा है तो जल्दी से मैं आपको दिखाता हूं पहला थोड़ा फोन को कर दे इसकी स्टोरेज की रीड और राइट स्पीड का टेस्ट आप है लास्ट बेंचमार्क टेस्ट जो कि 3D मार्क का वाइड लाइफ एक्स्ट्रीम स्ट्रेस चेस्ट इसके अंदर मैं आप एक वीडियो लगा दूआ और यह लगबक 15 ताइम्स या 20 टाइम्स लूप के अंदर चलेगा तो बहुत हो गई नंबरी बातचीत अब हम करेंगे गेमिंग टेस्ट और पहली गेम में खेल रहा हूं और जल्दी से देखते हैं क्या यह सपोर्ट ढंक से कर पाता है कोई ग्लिच या कोई लाग तो नहीं है तो आपके सामने लाइफ गेम प्ले कर रहा हूं तो गाइज आइसफॉल्ट नाइन के अंतर मुझे जीरो लाग देखने के लिए मिला मैंने पुगरी मैच आपके सामने खेला है फास्ट पावड करके और गजब की परफॉर्मेंस है अभी तक आगे देखते कैसा रहेगा कोई इतना सा बिजिटर ग्लिच देखने के लिए नहीं मिला सो गाइस नेक्स गेम जो है वह जैंचिन इंपक्ट और वन प्लस इलेवन ने बहुत ही अच्छी तरह इसे हैंडल किया था और वहीं पर F23 अल्ट्रा बिल्कुल फूसट डी हो गया था एट जैन टू के अंदर अभी है एट प्लस जैन वन और देखते हैं कैसी इसको अच्छे से पर्फॉमेंच इसकी निकालने के लिए मैंने यहां पर चैंपियंशिप मोड को कर दिया था और चैंपियंशिप मोड जो इसके नदर होता वुछ गेमिंग फीचर था जिसके अंदर इसकी परफॉर्मेंस मोड अन हो जाती है तो जल्दी से चलते जैन इ गेंपक्ट के अंदर मैंने यहां पर हाइस पॉसिबल सेटिंग्स पर रिसेट कर दिया है इसको और फ्रेम रेट को भी 60 कर दिया है और नॉर्मली वैसे यह दिखा रहा था मेडियम बाय डिफॉल्ट लेकिन हमें जब जान निगालने है तो हमें हाइस पर करेंगे न तो लेकिन उसके अलावा नॉर्मल सिर्फ मैं गूम रहा था उसके अंदर मुझे थोड़े पट लैड्स देखने के लिए मिल रहे है और फोन भी यार हीट है और अगर मैं अपना दो महीने के हसाफ से गेमिंग रिव्यू दो क्योंकि यह तो चलो एक नॉमल हो गया तो यार य हम जैसे विडियो रिकॉर्डिंग यार कई ना कई हीटिंग हो रही है और अच्छे fps नहीं दे रहा तो चलते हैं नेक्स्ट गेम की तरह तो गाइस तो इसके अंदर आपको 90 fps चाहिए तो यहां पर लो सेटिंग्स हैं अधर्वाइस मैक्स पर और वेरी हाई पर तो हम मैक् फिर मजा नहीं आता और मोगें मोटत के अंदर बहुत सबस्सक्राइं imowas चला जाता है इसे अन कर लेते हैं और इसके अलावा इपर आपको दिखा देता हूं पहले में और मोड इसके अंदर हमें स्क्रीन शॉट आपको कितने अपने हिसाब से वोइस चेंज कर सकते हो गेम फिल्टर जाएंगे आपको इक स्टार्ट आप का मतलब ऐसे जैसे अगर आ नहीं से डिरेक्टली कॉंटीनियू हो जाएगी राम के अंदर रहेगे और कुछ जीप्यू की सेटिंग इसे मत छेड़ना क्योंकि इसे चेड़के गेम मेरा लाग होना शुरू हो गया था और ऊपर एसपीएस मीटर वगरा देखने के लिए मिल जाते हैं तो मैं आपको ए एक मैच खेला और सबसे बड़ी दिक्कत कहा है इस फोन के अंदर यह नहीं है यार यह फोन 50 fps से उपर जा ही नहीं पार आप फ्केस मीटर देख सकते हो मतलब 40 ने 50 सो पर जा ही नहीं रहा जगे 60 fps से जाना चाहिए था इसमें इतनी पावर है और सच कुछ हीटिंग भी नह आया भी है तो अब बार है हम सब की फेवरेट गेम की जो की है बीजी है माई और यह है बिल्कुल लेटेस्ट गेम प्ले इसका तो मैंने यहां पर जो इसकी सेटिंग्स है उसको यहां पर HDR एक्स्ट्रीम पर रखा है और अल्ट्रा एच्डी अल्ट्रा तक अनलॉग्ड है वह हमें पूरी मिल सके कोई यह ना कहें कि भाइया ने परफॉर्मेंस कम रखे जान भूचके तो गाइस यह था मेरा आखरी गेम प्लेज हो कि आपने देखा और भाई मतलब इतने ग्लिच इतने लैग मैं सोच नहीं सकता था 8 Plus Gen 1 से अच्छा तो मेरे पास एक OnePlus 8Ti 865 चल जाता है मतलब मेरे को समझ नहीं आ रहा यह क्या हो रहा है या तो फोन ऑप्तिमाइज नहीं है यह दिक्कत है यह फोन गया ही नहीं 50fps से उपर HDR Extreme पर और इतने 20 इसमें फ्रेम ड्रॉप्स हो रहे था आपने खुद गेमप्ले देखा है भले तब भी MVP तुम्हारा भाई आ गया है लेकिन पता नहीं भाई क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा मेरे को समझ नहीं आ रहा तो गेमिंग के लिए तो मैं इसे माना करूंगा क्या महसूस हुआ कि गेमिंग के लिए सब यह फोन नहीं है फिलाल तो नहीं है तो गेमिंग के लिए मैं से रिकमेंड नहीं करूंगा तो गाइस अगर मैं आपसे इस वीडियो के वाज करूं तो conclusion बल्कुल से है कि यार जो आज के हिसाफ से 37-38,000 के हिसाफ से अगर मैं कोई फो कर रखी है और स्कोर्स भी ठीक आया है नॉट सो बैड नॉट सो गुड कैमरा भी डीसेंट है और को डिस्प्लेइश का उसे मेन हाइलेटिंग फीचर है साथ में 100 वॉर्ट की चार्जिंग अगर आपका बजट इतना ही है 37-38 तो आप इस फोन को कंस्रेटर कर सकते हो बिकॉस इस रेट के अंदर हमें और कोई फोन अच्छा अभी के लिए देखने के लिए नहीं मिलता इन टर्म्स ऑफ कर्व डिस्प्लेइश कामरा और यार वन प्लस देखो ब्रांडिंग भी एक चीज होती है तो आपको एक अच्छे ब्रांड वैल्यू देखने के लिए मिल जाता है वन प्लस के तरफ से अंडर 38,000 रूपीज तो इस वीडियो में था इतना हैं गाइस थांक्यू सो मज गाइस वाचिंग दिस वीडियो और अगर आपको ऐसी टेक वीडियो और देखनी है तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर क किजिए अपने दोस्तों के साथ क्योंकि मैं ऐसी ही टेक वीडियो से लेकर आता रहता हूं तो बाँ बाँ गाइस और थांक्यू सो मज गाइस फो वाचिंग